Hey what is up guys, welcome to another new fresh video of technical Bhopal YouTube channel. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं toyota hyryder के बारे में। ये आप देख रहे हैं आपके सामने इसका जी वेरिएंट वाइट कलर में काफ़ी सारे वाइब्रेंट कलर के साथ में कार आती है एंड इसकी जो रोड प्रेजेंस है ना वो नो डाउट काफ़ी कमाल की कंपनी ने बनाई है। मतलब इसकी जो सिबलिंग राइवल है ना ग्रैंड विटारा, उससे ये 20 एम एम लॉन्ग है यार गाड़ी। तो कंपनी ने डिज़ाइन लैंग्वेज में थोड़ा तो चेंज किया है एंड काफ़ी यूज लगती है। बाय the way हम आए हैं राजपाल टोयोटा पे। अगर आपको toyota hyryder या फिर टोयोटा की कोई भी कार बुक करनी है तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर्स आपको डिस्प्ले एंड डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। भोपाल के अंदर आप गाड़ी परचेज कर सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं स्ट्रेट फॉरवर्ड toyota hyryder के जी वेरिएंट के बारे में। तो लाइक यहाँ पर आपको 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन मिल जाता है और ये कार आती है स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड के साथ में, तो कमाल की आपको एवरेज मिलने वाली है। गाड़ी के हेडलाइट्स एंड डीआरएल की बात करते हैं तो डीआरएल आपको ड्यूअल बैरल के साथ में मिलती है विथ इंटीग्रेटेड इंडिकेटर। यहाँ पर आपको सिंगल प्रोजेक्टर मिल जाता है। फॉग लैम्प की यहाँ पर नीड नहीं है क्योंकि कंपनी ने बम्पर को इस तरीके से डिज़ाइन किया है कि फॉग लैम्प की ज़रूरत नहीं पड़ती है। एंड यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ग्रिल कंपनी ने कुछ इस टाइप से पैटर्न में दी है तो जो बहुत प्यारी लगती है। एंड पियानो ब्लैक फिनिश आपको थोड़ी बहुत मिलती है ग्रिल के अंदर एंड कार्बन फाइबर टेक्सचर भी मिलता है। नीचे आपको यहाँ पर ग्रे टोन मिल जाती है स्किड प्लेट में एंड रेडिएटर सेक्शन भी काफ़ी बड़ा कंपनी ने दिया है, काफ़ी यूज दिया है। एंड कमाल की बात तो मुझे ये लगी कि ग्रैंड विटारा को कंपनी ने डायरेक्टली कॉपी पेस्ट नहीं किया है। टोयोटा ने यहाँ पर थोड़ा बहुत बम्पर रीडिज़ाइन कर दिया है, रियर का लुक रीडिज़ाइन कर लिया है, एलॉय की डिज़ाइन को अच्छी तरीके से कंपनी ने मेंटेन किया है, तो दिखने में काफ़ी अच्छी लग रही है। बाय the way गाड़ी के अंदर आपको 17 इंचेस के अलॉय व्हील कंपनी दे रही है और एलॉय की डिज़ाइन फैंटास्टिक है। 4 डिस्क ब्रेक्स आपको मिल जाते हैं जिससे ब्रेकिंग काफ़ी बढ़िया हो जाती है दोस्तों, तो ब्रेकिंग की टेंशन आपको लेने की ज़रूरत नहीं है और एवरेज भी आपको काफ़ी अच्छा मिलने वाला है क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड वेरिएंट है ना। अब यहाँ पर हम बोल रहे हैं कि 20 एम एम ये लॉन्ग है, तो ग्रैंड विटारा जो इसकी राइवल है ना, सिबलिंग राइवल, उससे ये 20 एम एम आपको लॉन्ग मिलने वाली है। इसके जितने भी डायमेंशन है वो आपको डिस्प्ले पर शो हो जाएंगे, तो काफ़ी अच्छा आपको इसके अंदर डायमेंशन मिलता है एंड ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है 210 एम एम का, जो आपको लार्जेस्ट मिलता है सेगमेंट में। तो भाई बढ़िया आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलने वाला है। स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड है ना ये, तो यहाँ पर आपको हाइब्रिड की बैजिंग भी मिल जाएगी। ओ आर वी एम्स आपको ये ऊपर देखने को मिलेंगे वाइट कलर में with side turn indicator, auto fold, retractable जो भी फंक्शन है वो इसके अंदर आपको सारा कुछ मिल जाता है। आपको ये लोअर विंडो गार्निश मिलती है क्रोम फिनिश के साथ में, जो बहुत प्यारी लगती है। डोर हैंडल आपको वाइट कलर में मिलेंगे, जो कार का कलर होगा वैसे ही डोर हैंडल मिलेंगे। एंड यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट सेंसर का ऑप्शन मिल जाएगा जी वेरिएंट के अंदर में, driver and co driver side. ऊपर आपको मिड मॉडल के अंदर देखो पैनारोमिक सनरूफ मिल रही है, इससे अच्छी बात क्या हो सकती है। एंड यहाँ पर आपको एक्टिव रूफ रेल्स भी मिल जाती हैं, जो वर्किंग है, ऐसा नहीं है ये पेस्टिंग वाली, एक्टिव है। पूरा जो केसिंग है वो इसकी बॉडी से हुई है रूफ रेल की। पीछे आपको शार्क फिन एंटीना मिल जाता है एंड लुक वाइज गाड़ी बहुत प्रीमियम फील कराती है। अब यहाँ पर एक चीज़ हमारी बच गई है, पीछे हमने आपको डिस्क ब्रेक नहीं दिखाया है, तो यहाँ पर आपको दिखा दें मिड वेरिएंट के अंदर आपको डिस्क ब्रेक कंपनी दे रही है, तो इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है। पीछे आपको रियर वाइपर, रियर डिफॉगर वगैरह सब कुछ मिल जाता है।
यहाँ पर आप देख लीजिए रियर आपको हाई माउंटेड स्टॉप लैम्प भी मिल जाता है स्पॉइलर में इंटीग्रेटेड। एंड जैसे कि हमने आपको बताया गाड़ी के अंदर आपको भरपूर फीचर्स मिलते हैं जी वेरिएंट के अंदर। पीछे आपको यहाँ पर टोयोटा का लोगो मिल जाता है, टेल लाइट आपको कुछ इस टाइप के डिज़ाइन के साथ में मिलती है जो बहुत प्रीमियम लगती है। मतलब ये कार फुल पैकेज है, आपको सारी चीज़ें मिल जाती हैं। अब यहाँ पर आपको toyota hyryder में अर्बन क्रूज़र की बैजिंग भी मिलेगी जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है गाइज। तो अर्बन क्रूज़र भी यहाँ पर लिखा हुआ है हाई राइडर के साथ में। जी वेरियंट है एंड स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड है, तो यहाँ पर भी बैजिंग कंपनी ने प्रॉपरली करके दी है। एंड पीछे से जो लुक्स है ना वो कमाल के निकल के आते हैं इस कार के, नो डाउट ये चीज़ बोलना पड़ेगा। एंड इसके लिए टोयोटा को यार कॉन्ग्रेचुलेशंस के ये कार बहुत अच्छा बूम करने वाली है, क्योंकि एसयूवी सेगमेंट में ना बहुत तगड़ी कार आने वाली है मार्केट के अंदर। तो क्रेटा की तो बैंड बजने वाली है, सच्ची बोल रहा हूँ मैं। पीछे आपको रेयर स्किड प्लेट्स वगैरह मिल जाती हैं एंड कमाल की गाड़ी है गाइस, कमाल की गाड़ी है। मतलब इसके बारे में जितना बोलो ना उतना कम है। एंड प्राइसिंग सेगमेंट को देखते हुए ना मुझे मतलब पर्सनली ये चीज़ मैं बोलना चाहूँगा कि जस्टिफाई करती है जो वैल्यू आप गाड़ी में लगा रहे हो ना उसे जस्टिफाई कर रही है ये कार। इंटीरियर की अगर हम बात करेंगे ना, इंटीरियर आपको लेदर सॉफ्ट टच फिनिश के अंदर मिलता है। गाड़ी के अंदर आपको ये ओ आर वी एम के कंट्रोल्स मिल जाते हैं, लॉक अनलॉक का सेटअप है यहाँ पर, पूरा पावर विंडो के कंट्रोल्स हैं, सारी चीज़ें कंपनी ने यहाँ पर पूरा दी है। और यहाँ पर आपको क्रोम हैंडल मिल जाता है, सैटिन सिल्वर फिनिश मिलती है, इसमें आपको आर के एम एस के स्पीकर्स भी मिल जाते हैं। तो नो डाउट पूरा जो पैकेज है ना गाड़ी के अंदर वो कंपनी ने कमाल का करके दिया है। पीछे भी आपको यहाँ पर सॉफ्ट टच फिनिश मिल जाती है, सैटिन सिल्वर फिनिश है, ये पावर विंडो के कंट्रोल्स हैं, पूरा जो सॉफ्ट टच फिनिश है वो आपको पीछे भी मिलती है। तो और इससे अच्छी बात क्या हो सकती है, आपको गाड़ी के अंदर सारी चीज़ें मिल रही हैं। रेयर में आपको थ्री हेडरेस्ट मिल रहे हैं सीट्स में। यहाँ पर आपको मिल जाता है ये सेक्शन जहाँ पर आपको बीच में आर्मरेस्ट भी मिलता है एंड टू कप होल्डर्स यहाँ पर आपको मिलते हैं। ये लॉक फंक्शन है, इसको जस्ट हम ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर आप देखिए टू कप होल्डर्स यहाँ पर आपको मिल जाते हैं गाड़ी के अंदर में। देखो भाई कमाल के फीचर्स, कमाल के फीचर्स कंपनी ने यहाँ पर भर भर के दिए हैं गाड़ी के अंदर। यहाँ पर आपको मैगजीन होल्डर मिल जाता है, यहाँ पर आपको एसी वेंट मिल जाते हैं एंड नीचे आप देखेंगे तो ये आपको दो चार्जिंग पॉइंट मिलते हैं टाइप ए और टाइप सी के लिए। चलिए अब चला जाए ड्राइवर सीट की तरफ, तो यहाँ पर आपको एडजस्टमेंट मैनुअल मिलते हैं जो कि चलता है जी वेरिएंट के अंदर, जो मिड वेरिएंट है। तो यहाँ पर आपको मैनुअली एडजस्ट करने का ऑप्शन मिल जाएगा, आगे पीछे आप इजीली कर सकते हैं। एंड गाइज जिन कंपनियों को नहीं मालूम है बकेट सीट्स क्या होती हैं, भाई ये इनसे सीख लो भाई, टोयोटा से और सुजुकी से। फुल बकेट सीट कंपनी ने यहाँ पर आपको दी है। देखो भाई ब्लैक एंड ब्राउन इंटीरियर में कंपनी ने पूरा ये फैब्रिक अपॉस्ट्री करी है एंड बकेट सीट दी है, जिससे आपको ड्राइविंग जब आप करोगे ना, कट्स वगैरह में जाओगे तो काफ़ी अच्छा सपोर्ट मिलने वाला है पीछे। आर्म रेस्ट में यहाँ पर आपको स्पेस मिल जाता है। यहाँ पर आपको मिलता है एक ये ईवी मोड एंड यहाँ पर आपको मिल जाता है ये ड्राइव मोड। सीवीटी गियरबॉक्स कुछ ऐसा पूरा जो कॉकपिट है उसका आपको फील मिलता है एंड यहाँ पर आपको एक शिफ्ट लॉक का ऑप्शन भी मिल जाता है। तो ये आपको पूरे जो फीचर्स हैं वो मिल जाते हैं। अब यहाँ पर आप बात करेंगे गाड़ी के अंदर फीचर्स की, तो यहाँ पर आपको चार्जिंग सॉकेट मिल जाते हैं, वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट है, आप नॉर्मली अपने मोबाइल को केबल के थ्रू भी चार्ज कर सकते हैं एंड अगर वायरलेस ही चार्ज करना है तो वायरलेसली भी आप इजीली चार्ज कर सकते हैं। सेंटर में आपको यहाँ पर ट्रैक्शन कंट्रोल का भी बटन दिया है, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल है, यहाँ पर आपको एसी वेंट डिज़ाइन कुछ ऐसी मिल जाती हैं जो कि बहुत अच्छी लगती हैं। नाइन इंचज़ का इंफोटेनमेंट सिस्टम है जो same as it is Maruti Suzuki में आता है ना, वही आपको toyota hyryder के अंदर मिलेगा। ब्लैक एंड ब्राउन फिनिश है, सॉफ्ट टच फिनिश के साथ में ग्लोव बॉक्स आपको यहाँ पर मिल जाता है। एंड जो फिनिशिंग है ना डैशबोर्ड की भी वो काफ़ी कमाल की है। ऊपर यहाँ पर आप देख लो हेडसअप डिस्प्ले दिया है गाड़ी के अंदर में। सेवन इंचेस की आपको टी एफ टी डिस्प्ले मिल जाती है, मल्टी इन्फॉर्मेशन जो शो करती है। स्टीयरिंग व्हील आपको कुछ ऐसा मिलता है, इंफोटेनमेंट कंट्रोल, क्रूज कंट्रोल का सेक्शन आपको पूरा मिल जाता है गाड़ी के अंदर में। एंड ये स्टीयरिंग व्हील आप इसको टिल्ट तो कर सकते हो, साथ में टेलीस्कोपिक भी है, मतलब आगे पीछे भी कर सकते हो, कमाल की बात है। यहाँ पर आपको पुश स्टार्ट स्टॉप बटन मिल जाता है, एच यू डी के कंट्रोल हैं, ऊपर नीचे आप कर सकते हैं एच यू डी को अपने अकॉर्डिंगली, एंड हेडलाइट लेवलर वगैरह दिया हुआ है। तो अब करते हैं हम गाड़ी को स्टार्ट, थोड़ा बूटअप करते हैं हमारी जो एम आई डी उसे, एंड आपको दिखाते हैं कैसा क्या आपको जो कंट्रोल एक्सपीरियंस है वो मिलने वाला है। तो यहाँ पर हमने गाड़ी को कर लिया स्टार्ट, ऐसा कुछ आपको जो बूटिंग एनिमेशन है वो मिलता है hyryder के अंदर में। एंड ये देखिए, एंड ये है सेवन इंचेस का एम आई डी डिस्प्ले, जिसके अंदर आपको मल्टीपल इन्फॉर्मेशन शो होती रहती है कि क्या चीज़ें हैं, क्या गाड़ी के अंदर आपको फीचर्स मिल रहे हैं, किस मोड में ये चल रही है, वो सारा कुछ यहाँ पर दिखाएगा। ये है इसका मेन इंफोटेनमेंट सिस्टम जो नाइन इंचेस का है, सेम एज इट इज़ जो बलेनो एंड ब्रेजा के अंदर में आ रहा है ना, सेम एज इट इज़ वही सिस्टम है, कार कनेक्टेड फीचर्स के साथ में आता है। यहाँ पर आपको सारी चीज़ें मिलती हैं। बस इस कार के अंदर आपको 360 डिग्री कैमरा नहीं मिलता है, जो ऑफकोर्स ही बात है, अगर आप इसका मिड वेरिएंट लेंगे तो इसमें सारे फीचर्स दिए हैं, एच यू डी डिस्प्ले भी दिया है, तो एक आधा फीचर आप थोड़ा सा प्राइस में कॉम्प्रोमाइज़ करके इस वेरिएंट को ले सकते हो। काफ़ी सारे फीचर्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। ऊपर में आपको day night I R V M मिल जाता है, सनशेड में आपको ड्राइवर के लिए वैनिटी फंक्शन भी मिल जाता है, मतलब vanity mirror and vanity light वगैरह कंपनी ने दिया है। यहाँ पर पूरा ध्यान रखा है ड्राइवर का भी। यहाँ पर आपको मिल जाता है ये सनग्लास होल्डर सनशेड वगैरह रखने के लिए, एंड लाइट्स वगैरह यहाँ पर आपको रूम लैंप मिल जाते हैं। काफ़ी अच्छी लाइटिंग है इसकी। को ड्राइवर साइड में भी आपको vanity light and vanity mirror मिल जाता है। ये ग्रैब हैंडल है एंड ऊपर आप देखिए रूफ पर आपको पैनारोमिक व्यू सनरूफ मिलती है, तो इससे अच्छी कमाल की बात क्या हो सकती है। तो काफ़ी अच्छा पैकेज है। अगर आप toyota hyryder को कंसिडर कर रहे हो तो मुझे लगता है कि इसका जो जी वेरिएंट है ना, काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी साबित होने वाला है एंड काफ़ी सारे फीचर्स इसके अंदर आ जाते हैं। लाइक एक दो फीचर्स हैं, लाइक 360 डिग्री कैमरा है और वेंटिलेटेड सीट्स वगैरह इसके अंदर आपको नहीं मिलती है, बट और सारे फीचर्स आपको गाड़ी के अंदर मिल जाते हैं। अब कीमत की बात करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। 17.49 लाख रुपीज़ की इसकी एक्स शोरूम प्राइस है। इसमें इतने सारे फीचर्स मिलना यार मुझे लगता है पर्सनली ये वैल्यू फॉर मनी कार होने वाली है एंड इसकी वैल्यू को ये जस्टिफाई कर रही है। मतलब अगर आपका 20 लाख का बजट है ना तो आराम से आपके बजट के अंदर ये कार आने वाली है। एवरेज आपको काफ़ी अच्छे मिलने वाला है, गाड़ी के अंदर आपको स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड टेक्नोलॉजी मिलती है एंड काफ़ी सारे फीचर्स आपको जी वेरिएंट के अंदर ही फुलफिल कंपनी कर देती है। इसी के साथ में ये थी आज की वीडियो। अगर आपको पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर दो, आपके भाई का चैनल है, सपोर्ट करो। एंड हम आपसे मिलेंगे एक और न्यू वीडियो के साथ में, तब तक के लिए और सारी वीडियो देखो एंड फन एंड एंजॉय करो।